नमस्कार मित्रो मैं मम्ताबाश फेबो पाल से मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है लीजिए मैं फिर हाजर हूँ नए वीडियो और नए जानकारी के साथ आप देख रहे हैं इंडियन टैरिस गार्डिनिंग आर्ट सामने आप देख रहे हैं अडेनियम की लीव्स जो कर हो रही है उपर की तरफ तो क्या आपके पौदों की भी अडेनियम की लीव्स कर्ल हो रही है और आपको पताया कि यह क्यों हो रही है चले आज इसी के बारे में बात कर लेते हैं तो हमको यह लगता है कि यह गर्मी में रहने वाला पौदा है और हाँ है भी पौदा तो जह फ्लारिंग दे के फ्लार्स खतम हो गए और सीट पॉट जिन में बनने थे वह बन गए और अधिक धूप में रखने से क्या होता है कि हार्ष जो लाइट आती है तेज धूप जो पत्तों को भी बर्ण कर रही है और इनके जो बॉडी में पानी है वह इवापरेशन बहुत प्रम हो जाती है उस चक्कर में पॉदा खुद को सेफ करने के लिए अपनी पत्तियों को कर लेता है या फिर ये पत्तियों को गिरा भी सकता है तो ऐसा नहीं है कि इससे पॉदे को कोई बड़ा नुकसान हो जाएगा डरने की बात नहीं है आप करें क्या कि बस आप पानी दे दें और अगर पॉद बहुत चोटा है तो गर्मी गर्बी आप पॉद के नीचे एक ट्रे भी लगा सकते हैं जैसे मैंने कुछ चोटे पॉद के नीचे लगाई है तो अगर नीचे तक पानी नहीं पहुंच रहा है या पानी खतम हो रहा है तो वो ट्रे का पानी यूज हो जाएगा और यह देखिए छोटा पौदा है तो इसकी लीव कर्ल नहीं है तो जो पुराने पौदे हैं जिनकी नीचे रूट बाउंड है उनकी पतियां ज्यादा कर्ल हो रही है जो नई कटिंग है यह छोटे पौदे हैं यह देखिए यह भी अच्छा खिल रहा है और यह इस साल इस पर ग्राफ्टिंग की थी उसका रिजल्ट भी आप देख लीजिए और बहुत चोटा पौदा है यह रूट स्टॉक सीट से तैयार किया था तो यह पेंक कलर का जो होता मजेंटा कलर का रूट स्टॉक है और उस पर यह इस तरह की ग्राफ्टिंग की तो फुल सनलाइट में भी रखें तो चल रहा है यह निचे रूट सब कर्म होती है ना तब जाके यह सिचुएशन आती है कि पतिया कर्ल होने लगती है तो आप पॉटिंग मीडिया तो खर आप वेल्ड रिंड ही बनाए उसके लिए इसलिए कि आज तो चलो ठीक है कि पति कर्ल हो रही है तो हम ज्यादा पानी डाल सकते हैं लेकिन अगर हमने इसका पॉटिंग मीडिया यानि कि मिठी ऐसी बनाई जो थोड़ा पानी होल्ड करती है यानि कि सेंड वगरा कम मिलाई तो क्या होगा बरसात में पॉधा गल जाएगा बरसात में निश्चिती रूट र कि हान रखें कि हाँ गर्मियों में आप फिर रेगुलर पानी दें पॉधे को लेकिन इसका पॉटिंग मीडिया आप बहुत ज़्यादा भुरवुराई बनाएं वेल्डरीन ही बनाएं सैंडी बनाएं और बहुत बड़ा पॉट भी नहीं दें क्योंकि बहुत बड़ा निवर बहुत ही खतरनाक है आपका अडेनियम क़ मॉयस्ट्यर से लीव्ज गिरा सकता है उसका कोडेकस शिर्उंक हो सकता है उसकी पतियां करल हो सकती है flowering कम हो सकती है लेकिन मरेगा कभी नहीं जैसे ही बर्साथ आएगी वो बापस हरा भरा हो जाएगा लेकिन कहीं ज्यादा पानी हो गया यह पानी नीचे से उसका hole बंद हो गया मिट्टी ने पानी पकड़ लिया यह पानी रुक गया मिट्टी में तो निश्यत ही फिर वले ही वो गर्मी हो आपका पूरा अडेनियम पहले मुलाइम होगा और पूरा गल जाएगा सड जाएगा और पौदा खत्म हो जाएगा तो बस आप करल होने से डरे नहीं हाँ जिन पौदों में सीट पौड बन गए हैं फ्लारिंग हो चुकी है उनमें regular पानी दें क्योंकि पानी की कमी रह गई तो सीट पौड में जो सीट बनेगा वो बिलकुल भी healthy नहीं आएगा बिलकुल हलका हो जाएगा और आप उसे बोएंगे तो वो उगेगा भी नहीं तो अच्छे सीट के लिए पानी जब सीट पौड बन रहे हैं तो पानी भरपूर दें आप पर पानी जदा देने से क्या फ्लारिंग कम हो जाती है पत्ते जादा हो जाती है तो ठीक है कोई बात नहीं हम फिर फूलों की चिंता नहीं करेंगे उसमें जो सीट पौड लगा उसकी चिंता करेंगे देखिए यह नीचे इसमें कई सीट पौड बन गए हैं और जिन में पानी की कमी है उनके पतले रहे गए हैं और जिन में पानी भर पूर है वो अच्छे मोटे मोटे सीट पौड बने यह देखिए तो बहुत ही बड़ा है और कुछ आपको बहुत बा बस आप पानी की मात्रा बढ़ा दें एवरी डे पानी दे दें और इतना पानी दें कि नीचे तक पानी ड्रेन होके रूट्स तक जाए और एकठे एक जगे रख देंगे तो भी उससे फाइदा होगा क्योंकि उससे हुमिड बाता बरन रहेगा और फिर ना आपका ये स्रिंक नहीं होगा तो उमीद है कि वीडियो पसंद आया होगा और पसंद आया हो तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब तो मुझे कर ही लीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार